उदाहरन आठ प्रश्न दिये गए चित्र 31 में AB समानतर CD तब X का मान ग्याद कीजिए हल दिये गए चित्र 32 में बिंदु E से EF समानतर AB खीचिए तब EF समानतर CD चित्र कर्मांग 32 देखिए चूंकि EF समानतर CD और CE तीरियक रेखा है अतह कूण DCE धन कूण C EF बराबर 180 अंश अब हम चित्र में देख सकते हैं कि कूण DCE का मान एकस अंश है इसलिए X लिखते हैं कूण DCE के जगा में एकस अंश धन कूण C EF बराबर 180 अंश इस तरह से हमें मिलता है कूण C EF बराबर 180 अंश रिण एकसंस समिकरण एक पुना चित्र देखे चित्र में EF समानतर AB और AE तीरियक रेखा है इसलिए कूण B A E धन कूण A E F बराबर हमें एकस अंश प्राप्त होता है क्योंकि कूण B A E और कूण A E F दोनों सह अंतर कूण है अब चित्र में देखे आप कूण B A E का मान एकसो पांच अंश है और चित्र में आप फिर से देखे कूण A E F पर ध्यान दीजिए कूण A E F बराबर है कूण A E C और कूण C E F का जोड़ इसलिए हम कूण A E F की जगह में लिख सकते हैं कुस्ठक में कूण A E C धन कूण C E F बराबर एकसो असी अंश आगे लिखें इसको एकसो पांच धन कूण A E C चित्र में देखें कूण A E C का मान कूण 25 अंश दिया हुआ है तो वह हम लिख लेते हैं आपर और कूण C E F का मान देखें समिकरन एकसे एकसो असी अंश रिण एकस अंश बराबर एकसो असी अंश कोस्था खाटाने पर एकसो पांच धन 25 अंश धन 180 अंश रिण एकस अंश बराबर एकसो असी अंश इस तरह से हमें मिलता है तीन सो दस अंश एकसो पांच अंश पचिस अंश और 180 अंश का जूड तीन सो दस अंश रिण एकस अंश बराबर एकसो असी अंश हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं तीन सो दस अंश रिण 180 अंश बराबर एकसंश या हमें 310 में 180 घटाएए मिलेगा हमें 130 अंश बराबर एकसंश इस तरह से हमें उत्तर प्राप्त हुआ एकस कामान 130 अंश झाल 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 झाल